हेले विर्वन मैं हूँ आपका दोस्तत विशेक सिंग वेलकम बैक वारीडिव चैनल इंडेन ट्रैवल सिंग आज की वीडियो में हम बात करेंगे टायर्स के बारे में कि टायर्स कितने इंपोर्टेंट है जब भी आप कोई नई बाइक देख रहे हैं या अगर आपके पास अल्रेडी बाइक है तो आपको टायर्स कब चेंज करने चाहिए आज के इस वीडियो में आपको बता चलेगा कि जितना जाधा आप टायर्स करेंगे उतना ही जाधा उसकी सेफटी डिक्रीज हो जाएगी बट वाट इफ इफ आपको वर्य अवाट टायर्स के लिए यह जाधा सुनने में इस चॉकिंग है उतना ही जाधा यह सच है कुछ दिन पहले मैंने एक अडवर्टाइजमेंट देखा अबाउट C8 Grip X3 टायर्स और यह जाधा यह जाधा बाइक चलाने के बाद इस टायर्स के बारे में थोड़ा बहुत और समझते हैं जिससे आप डिस्टिंग्विश कर पाऊं C8 Grip X3 एंड अधर टायर्स के बीच में C8 Grip X3 टायर आपकी बाइक को एक अमेजिंग ग्रिप देता है आपकी बाइक को एक बहुत अच्य ग्रिप करते हैं थूओट दे लिए अच्छी ग्रिप करता है तूट दा लाइक स्चाहिए और अशे संजातुओं जब भी आप इस टायर को अच्छे से यूज कर लेंगे इसके बाद इसके अंदर है high grip inner layer thread compound जो कि आपके बाई को एक better grip देता है which is specially designed for angular groove direction for good traction on wet roads. This is a safe way to ride the bike even after the tires are worn out over at while without much worrying about the safety. So how do we know when the second layer of tire starts? It starts after the tires 50% of non-skill depth is reached. इस tire की grip को एक special way में design करा गया है कि 50% and use होने के बाद भी ये tire आपको twist and turns पर एक amazing grip देता है and इस tire को use करने के बाद मैं आपको guarantee दे सकता हूँ कि it gives you a fantastic overall control even during leaning. अब में से बहुत सारे लोगों ने double layer dual compound के बारे में first time सुना होगा. So मैं आपको बताता हूँ tire का जो first layer होता है वो होता है high grip compound and tire का जो second layer होता है वो होता है superior grip compound and guys summer's के time में ये tires less heat generate करते है and dry surface पर ये बहुत अच्छे से work करते है जो कि tire की lifespan को बढ़ाता है and guys जैसे कि बहुत पहले बता है कि जब भी आप lean कर रहे है या फिर corner करने है during rains या फिर wet patches पे तो ये tire आपको एक better control provide करता है so guys मेरा reason grip x3 को choose करना other tires के comparison में सीधा सा है कि ये tires के बहुत अच्छी quality के साथ बने वे हैं plus ये आपको बहुत अच्छी safety provide करते हैं जो कि एक important factor है so मेरे लिए तो बहुत अच्छे tires है and I can assure you about it so guys let me tell you the specification about this tires so guys जो rear tire tire है उसकी specification 140 70 by 17 लो guys ये tires जैसे advanced technology के साथ बने वे हैं वो आपके confidence को एक boost देता है जब भी आप कहीं पहाड़ों पर या कहीं भी ride कर रहे है with all the consumer benefits the safety which grip x3 gives us is just a cherry on the cake so आप लोग tires purchase कर सकते हैं C8 की online website से and आप अपने nearest dealers से भी purchase कर सकते हैं and आपको free delivery मिलती है यहाँ पर and अगर आपने जो tire order कर रहा है वो right size का नहीं है तो आप उसको easily replace भी कर सकते हैं and guys in tires पर है manufacturing warranty up to 6 years from the date of manufacturing and non manufacturing defects up to 3 years and a 6 month additional warranty if warranty registration is done you can find C8 tires everywhere online or offline अज़ बाई सकते हैं के आपको दूढ़? यहाँ वाँ वाँ यहाँ वाँ आपको आपको? वाँ मॉश रवe